आप सभी का आपके अपने YouTube channel super concept classes में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के साइंस का चैप्टर नंबर टेन पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है प्रकाश परावर्तन एवं अपवर्तन। जैसे कि आप सभी को पता है कि इस साल आप लोगों का दो बार एग्जाम होगा। एक एग्जाम आप लोगों का नवंबर दिसंबर में होगा और एक एग्जाम आप लोगों का मार्च अप्रैल में होगा। तो जो नवंबर दिसंबर का जो पैटर्न है उसी के अकॉर्डिंग अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं। और इस वीडियो में मैं आपको इस चैप्टर का कंप्लीट कंसेप्ट बताऊंगा, साथ ही साथ MCQ क्वेश्चंस बताऊंगा और यहाँ पर मैं आपको बहुत सारे क्वेश्चंस को ट्रिकी कंसेप्ट से भी बताऊंगा। तो आप लोग वीडियो पर बने रहें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जितना हो सके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और हर एक चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से समझते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कुछ पॉइंट, फिर आगे हम लोग बात करेंगे प्रकाश का परावर्तन क्या होता है, फिर प्रकाश का परावर्तन का जो नियम होता है वह नियम क्या है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले देखिए यहाँ पर पॉइंट क्या है कि प्रकाश की किरणें हमेशा सीधी रेखा में गमन करती है। कभी भी प्रकाश इस प्रकार से टेढ़ा मेढ़ा टेढ़ा मेढ़ा नहीं जाता, बल्कि एकदम सीधी रेखा, एकदम स्ट्रेट लाइन में, यानी कि सीधी रेखा में गमन करती है। प्रकाश की जो निर्वात में जो चाल होती है कितनी होती है, तो तीन गुने दस के पावर में आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। ये दो पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आगे देखिए आगे क्या है, प्रकाश का परावर्तन का नियम। ठीक है, यानी कि पहले बात कर लेते हैं प्रकाश का परावर्तन क्या होता है, फिर आगे हम लोग बात करेंगे प्रकाश का परावर्तन का नियम क्या है। तो देखिए प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। देखिए एक्चुअल में क्या है, जैसे कि मान के चलिए आपके पास कोई एक परावर्तक पृष्ठ है। परावर्तक पृष्ठ माने क्या हो गया, जैसे कि कोई आपके पास एक अपारदर्शी सतह है। अपारदर्शी सतह माने क्या, जिसके हम लोग इस पार और उस पार नहीं देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास क्या एक अपारदर्शी सतह है। यहाँ पर क्या होता है, जैसे ही कोई प्रकाश किरण आती है कुछ इस प्रकार से, जिसे हम लोग आपतित किरण कहते हैं, मतलब जिस प्रकार से देखिए यहाँ पर एक प्रकाश किरण आ रही है, आने के बाद क्या हुआ, यहाँ पर जैसे ही आती है तो ये टकराने के बाद इस प्रकार से ये इस प्रकार से वापस चली जाती है। इसे ही हम लोग कहते हैं प्रकाश का परावर्तन। बात को समझिए क्या है बात यहाँ पर। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास क्या एक परावर्तक पृष्ठ है, यानी कि आया है यहाँ पर एक अपारदर्शी सतह है। यहाँ पर क्या होता है, कोई एक प्रकाश किरण कुछ इस प्रकार से आ रही है, यहाँ पर जैसे ही आती है ना, यहाँ से टकराने के बाद क्या होता है, ये दूसरी दिशा में चली जाती है। और ये जो घटना है इसी घटना को हम लोग कहते हैं प्रकाश का परावर्तन। वही चीज यहाँ पर लिखा गया है, देखिए कि जब प्रकाश किरण किसी अपारदर्शी सतह से टकराती है तो वह प्रकाश किरण दूसरी दिशा में परिवर्तित हो जाती है। इस घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। आपको याद होगा छोटा में हम लोग क्या करते थे, धूप में खड़े हो जाते थे, एक मिरर यानी कि एक आईना यानी कि एक दर्पण लेकर, और क्या करते थे, मतलब धूप से क्या करते थे, वहां पर प्रकाश को यहाँ पर लेते थे अपने आईने में और क्या करते थे, किसी के चेहरे पे मारते थे। कभी कभार पिटाई भी हो जाता था हम लोगों का। तो इस प्रकार से जो करते थे ना, वही है हमारा प्रकाश का परावर्तन। अब देखिए यहाँ पर जो आपको समझना है, यहाँ पर ये जो आपतित किरण है और ये जो अभिलंब है, यहाँ पर एक कोण बनता है, जिस कोण का नाम है देखिए यहाँ पर आपतित किरण के कारण बनता है, इसलिए इस कोण का नाम है आपतन कोण। क्या नाम है? आपतन कोण। बात समझ में आया। और यहाँ पर देखिए ये परावर्तित किरण है और ये अभिलंब है, तो यहाँ पर जो कोण बनता है इसको हम लोग बोलते हैं परावर्तन कोण। क्या बोलते हैं? परावर्तन कोण, ठीक है। और ये जो आपतन कोण होता है इसको हम लोग आई से सूचित करते हैं, और ये जो परावर्तन कोण होता है इसको हम लोग आर से सूचित करते हैं। देखिए यहाँ पर प्रकाश का जो परावर्तन होता है इसका दो नियम होता है। पहला नियम समझिए, ये जो आपतित किरण है और ये जो परावर्तित किरण है और ये जो अभिलंब है, ये तीनों क्या होते हैं, एक ही तल में होते हैं, यानी कि एक ही प्लेन में होते हैं। पहला नियम ये कहता है। दूसरा नियम क्या कहता है कि जो हमारा आपतन कोण आई है और ये जो परावर्तन कोण आर है, ये दोनों का मान हमेशा क्या होता है, समान होता है। कहने का मतलब अगर ये हमारा 30 डिग्री होगा तो ये भी हमारा कितना होगा, 30 डिग्री ही होगा। अगर ये 60 डिग्री होगा तो ये भी कितना होगा, 60 डिग्री। मतलब दोनों का जो कोण होता है यानी कि आपतन कोण और परावर्तन कोण, और ये दोनों क्या होते हैं, सेम टू सेम यानी कि समान यानी कि बराबर होते हैं, यानी कि इक्वल होते हैं। आगे देखिए जो मैंने यहाँ पर लिख दिया है प्रकाश का परावर्तन का जो दो नियम है हमारे पास। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम है, तो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम है। देखिए दोनों नियम क्या है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपतित किरण, परावर्तित किरण एवं आपतन बिंदु पर डाले गए अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। जो आपतन कोण आई है और जो परावर्तन कोण आर है, ये हमेशा क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अर्थात आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण, या फिर बोल सकते हैं कि आई बराबर आर. क्लियर है। आगे देखिए, आगे समझिए, जो दर्पण होता है, दर्पण दो प्रकार से होता है, एक होता है समतल दर्पण और एक होता है गोलीय दर्पण, ठीक है। समतल दर्पण को हम लोग प्लेन मिरर कहते हैं, गोलीय दर्पण को हम लोग स्फेरिकल मिरर कहते हैं। गोलीय दर्पण दो प्रकार से होता है, एक होता है अवतल दर्पण जिसे हम लोग कॉन्केव मिरर कहते हैं, और एक होता है उत्तल दर्पण जिसे हम लोग कन्वेक्स मिरर कहते हैं, ठीक है। मतलब गोलीय दर्पण आपका दो प्रकार का हो गया, एक अवतल और एक आपका उत्तल। क्लियर है। आगे देखिए, यहाँ पर बात को समझिए। पहले बात करते हैं समतल दर्पण कि समतल दर्पण में किस प्रकार से प्रतिबिंब बनता है। प्रतिबिंब माने होता है इमेज, प्रतिबिंब माने क्या होता है, इमेज, यानी कि चेहरा, जिसको हम लोग छवि भी बोल सकते हैं। जैसे मान के चलिए ये हमारा आईना है, ठीक है, ये हमारा क्या आईना है। यहाँ पर अगर आप खड़े हो जाते हैं, यहाँ पर अगर आप खड़े हो जाते हैं तो आईना में आपका चेहरा दिखाई देता है। तो यहाँ पर ये जो बन रहा है ना आईना में, इसी को हम लोग कहते हैं प्रतिबिंब। और ये जो आप खड़े हैं, ये जो आप है ना, आपको हम क्या बोल सकते हैं, वस्तु बोल सकते हैं या फिर बिंब बोल सकते हैं। आपको क्या बोलेंगे, वस्तु बोलेंगे या फिर बिंब बोलेंगे। और ये जो दर्पण में आपका जो चेहरा दिख रहा है, इसे हम लोग क्या बोलेंगे, प्रतिबिंब बोलेंगे, जिसे हम लोग इमेज भी कहते हैं। क्या कहते हैं, इमेज, या फिर आप प्रतिबिंब इसको बोल सकते हैं। बात के लिए बात समझ में आ रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए।
आप ये जो है ये आपको क्या बोलेंगे, वस्तु या फिर बिंब, और ये जो आपका चेहरा आईना में बन रहा है, दर्पण में बन रहा है, इसको हम लोग बोलेंगे प्रतिबिंब या फिर इमेज। तो देखिए समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है ना वो हमारा काल्पनिक होता है और आभासी होता है, ठीक है। काल्पनिक और आभासी का मतलब एक ही होता है, काल्पनिक और आभासी, ठीक है। और यहाँ पर ये जो चेहरा बनेगा, ये जो प्रतिबिंब बनेगा, ये वस्तु के बराबर होता है, मतलब ये वस्तु जितना बड़ा होगा उतना ही मतलब उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर बनता है आपका प्रतिबिंब। दर्पण से उतनी ही दूरी पर बनती है जितनी दूरी पर वस्तु यानी कि बिंब है। बिंब जितनी दूरी पर है उतने ही दूरी पर ये जो आईना है यानी कि जो समतल दर्पण है, यहाँ पर हमारा प्रतिबिंब बनता है। और यहाँ पर ये जो प्रतिबिंब होता है सीधा होता है और पार्श्व परिवर्तित होता है। पार्श्व परिवर्तित का मतलब क्या होता है कि आपके घर में जो आईना है वहाँ पर आप खड़े हो जाइए, अगर आप दायां हाथ को उठाएंगे तो आपको लग रहा है कि हम बायां हाथ उठा रहे हैं, और अगर आप बायां हाथ उठाएंगे तो आपको लगेगा कि दायां हाथ उठा रहे हैं। मतलब दायां वाला आपको बायां मतलब महसूस होगा और बायां वाला आपको दायां महसूस होगा। इसी को बोलते हैं पार्श्व परिवर्तित। और देखिए एक चीज़ आप याद रख सकते हैं, एक ट्रिक है, एक हमारा है कि वायु, क्या है वायु, ठीक है, और एक है हमारा आसी, ठीक है। अब ये वायु आसी माने क्या होता है, तो वा माने होता है आपका वास्तविक, वा माने क्या होता है वास्तविक, और वो माने होता है आपका उल्टा, ठीक है। माने जब वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा तब वो कैसा होगा, तो उल्टा होगा। और यहाँ पर आ सी है, आ माने आभासी, ठीक है, आ माने आभासी और सी माने सीधा। बात समझ लीजिए, जब आपका प्रतिबिंब क्या होगा, आभासी बनेगा तो उस केस में प्रतिबिंब क्या होगा, सीधा होगा, और जब प्रतिबिंब हमारा वास्तविक बनेगा तो उस केस में प्रतिबिंब क्या होगा, उल्टा होगा। तो जैसे यहाँ पर आभासी बन रहा है इसलिए यहाँ पर सीधा हो रहा है, बात समझ में आया। और आभासी बोलिए या फिर काल्पनिक बोलिए, दोनों का मतलब एक ही होता है। आगे देखिए अगला पॉइंट क्या है कि समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या यानी कि जो आर होता है और जो फोकस दूरी जो होता है, ये दोनों ये दोनों क्या होता है, अनंत होता है, यानी कि इन्फिनिटी होता है। बात समझ में आया। वही चीज यहाँ पे लिखा गया कि समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर एवं फोकस दूरी एफ अनंत होती है। अनंत को हम लोग इस प्रकार से लिखते हैं। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, आगे समझते हैं, आगे देखिए गोलीय दर्पण के बारे में भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, तो इससे पहले कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए गोलीय दर्पण की जो फोकस दूरी होती है यानी कि एफ और जो वक्रता त्रिज्या आर होता है, ये दोनों में संबंध क्या है पहले देख लीजिए, ठीक है। तो ये दोनों में संबंध क्या है कि जो फोकस दूरी होता है ना, फोकस दूरी बराबर होता है वक्रता त्रिज्या बटे दो, यानी बोल सकते हैं कि एफ बराबर आर बटा दो, एफ बराबर आर बटा दो, एफ बराबर आर बटा दो। इसको आप नोट डाउन करके रख लीजिए, याद कर लीजिए। और देखिए यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं, देखिए एफ के नीचे कुछ नहीं, एक है तो एक गुना आर करेंगे तो आर होगा, और इधर दो गुना एफ करेंगे तो दो एफ हो जाएगा। तो इसको आप ऐसे भी बोल सकते हैं। देखिए आप इसको दो तरीके से बोल सकते हैं। पहला तरीका कि एफ बराबर आर बटा दो या फिर आर बराबर टू एफ, आपको जो मर्जी सो बोलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ से आपका एक फॉर्मूला जनरेट हो जाता है। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं। देखिए कैसे क्वेश्चन बनेगा।
यहाँ पर एक क्वेश्चन है, देखिए क्या है कि एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसकी फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है। देखिए यहाँ पर फोकस दूरी हमें दिया गया है, एफ बराबर कितना दिया गया है, 20 सेंटीमीटर दिया गया है। यहाँ पर हमें निकालने के लिए कहा गया वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या को आर बोलते हैं, ठीक है। तो आर का जो फॉर्मूला होता है, आर का फॉर्मूला अभी मैंने आपको बताया क्या होता है, टू एफ। आप एक चीज जान लीजिए, देखिए यहाँ पर ये जो फोकस दूरी होता है, एफ को हम लोग बोलते हैं फोकस दूरी, और वक्रता त्रिज्या यानी कि आर को बोलते हैं हम लोग वक्रता त्रिज्या। इस बात को आप याद रखिएगा। तो यहाँ पर फॉर्मूला हो जाएगा आर बराबर टू एफ, तो टू का टू और एफ का मान बीस, तो बीस दूनी चालीस सेंटीमीटर। कितना सिंपल से आप बना लिए। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी ज्ञात करें अगर उसकी वक्रता त्रिज्या बत्तीस सेंटीमीटर है। देखिए अब यहाँ पर हमें क्या निकालना है, फोकस दूरी। तो एफ बराबर क्या होता है, सूत्र आर बटा दो होता है, यानी कि बत्तीस बटा दो हो जाएगा, तो दो एक तो सोलह दूनी बत्तीस, यानी कि सोलह आपका आंसर आ जाएगा। तो आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये सेंटीमीटर तो आप सेंटीमीटर लिख दीजिएगा। देखिए अभी शायद एक दो बच्चे सोच रहे होंगे कि सर यहाँ पर आप साइन के बारे में कुछ भी नहीं बोल रहे हैं, चिन्ह के बारे में कुछ भी नहीं बोल रहे हैं, कहाँ पे हमारा एफ माइनस होगा, कहाँ पर एफ हमारा प्लस होगा, कहाँ पर आर हमारा माइनस होगा, कहाँ पर आर हमारा प्लस होगा। तो देखिए अभी हम लोग गोलीय दर्पण के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, अभी ना तो हम लोग उत्तल पढ़ रहे हैं और ना ही हम लोग अवतल पढ़ रहे हैं। जब उत्तल और अवतल दर्पण पढ़ेंगे या फिर उत्तल लेंस और अवतल लेंस पढ़ेंगे, उस केस में हम लोग चिन्ह को देखेंगे। अभी आपको चिन्ह नहीं देखना है। जब गोलीय दर्पण का आपका बात होगा ना, तो वहां पर आपको चिन्ह नहीं देखना है। आगे जब हम लोग उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण पढ़ेंगे उस टाइम हम लोग चिन्ह देखेंगे। कभी भी अगर आपको क्वेश्चन में गोलीय दर्पण लिखा हुआ मिल जाए तब आपको चिन्ह के ऊपर डिस्कस नहीं करना है, आपको चिन्ह नहीं देखना है। जैसे यहाँ पर उत्तल दर्पण दिया गया है ना, तो यहाँ पर उत्तल दर्पण का चिन्ह हमें देखना है, उत्तल दर्पण का चिन्ह हमें देखना है, लेकिन अभी तो मैंने आपको चिन्ह के बारे में नहीं पढ़ाया है, इसलिए अभी आप इसको स्किप कर दीजिए, इसको अभी आप छोड़ दीजिए, ठीक है। एक्चुअल में क्या होता है देखिए, यहाँ पर हमें वक्रता त्रिज्या दिया गया है, यानी कि कितना है, बत्तीस सेंटीमीटर है। यहाँ आर बराबर कितना दिया गया है, बत्तीस सेंटीमीटर, बत्तीस सेंटीमीटर। और देखिए उत्तल दर्पण में जो वक्रता त्रिज्या आर होता है नहीं, पॉजिटिव होता है, होता है यानी कि धनात्मक होता है। आगे मैं आपको बताऊंगा, आगे आपको टेंशन नहीं लेना है, आगे हम लोग चिन्ह के बारे में भी डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में, आपको कोई दूसरा वीडियो ढूंढने का जरूरत नहीं है, एक ही वीडियो में हम लोग कंप्लीट चैप्टर को कवर करेंगे, ठीक है। आगे देखिए आगे क्या है आपका, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपका जो दर्पण होता है दो प्रकार से होता है, एक समतल दर्पण और एक गोलीय दर्पण। गोलीय दर्पण हमारा दो प्रकार का होता है, एक होता है अवतल दर्पण और एक होता है उत्तल दर्पण। देखिए अवतल दर्पण कुछ इस प्रकार से होता है, अगर एक्चुअल में कहा जाए तो आप इसको इस प्रकार से भी बना सकते हैं, इस प्रकार से आप दे दीजिएगा, ठीक है। ये हो गया हमारा अवतल दर्पण। उत्तल दर्पण को आप कुछ इस प्रकार से बनाइएगा, देखिए इस प्रकार से, तो इस प्रकार से आप बना सकते हैं। देखिए दोनों जो दर्पण होता है ना, आप इसको याद किस प्रकार से रखेंगे, अगर आप परीक्षा में भूल जाते हैं बाय चांस कि हमें कैसे करना है कैसे नहीं करना है, तो देखिए बात बहुत ही सिंपल है। बात कैसे सिंपल आप समझ लीजिए। देखिए इस प्रकार से आपको एक तो पेट बना देना है। इस प्रकार से आपको क्या करना है, एक तो पेट बना देना है। मान के चलिए किसी का भी पेट है और यहाँ पर आप क्या करिए, आप मुक्का मारिए। यहाँ पर आप क्या करिए, मुक्का मारिए। आपका जो है ना हाथ, यहाँ से आप क्या करिए, मुक्का मारिए। अब जैसे आप यहाँ पर मुक्का मारेंगे तो मुक्का मारते मारते क्या होगा, ये धंस जाएगा और कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। देखिए मुक्का मारेंगे, मुक्का मारेंगे, मुक्का मारेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से धंस जाएगा। और जब मुक्का मारेंगे तो ये क्या करेगा, आ ऊ करेगा, मतलब जैसे दर्द होगा ना तो ये आ ऊ करेगा। तो आ से आपका हो गया अवतल, ठीक है, और उ से आपका हो गया उत्तल। बात को समझ लीजिए। देखिए एक पेट है, पेट पे आपको क्या करना, मुक्का मारना है। जैसे आप मुक्का मारेंगे ना तो ये कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, मतलब अंदर की ओर धंस जाएगा कुछ इस प्रकार से, तो ये ऐसा बन जाएगा। और जब उसको मारेंगे तो उसको तो दर्द होगा ना, तो दर्द होगा तो क्या बोलेगा, आ उ आ उ बोलेगा ना। तो अ से आपका हो गया अवतल और उ से हो गया आपका उत्तल, ठीक है। ये बात तो क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं, आप आसानी से याद रख सकते हैं ये कंसेप्ट से। ये आपका एक पेट हो गया, पेट को जैसे आप बूता मारेंगे या फिर मुक्का मारेंगे, ठीक है, तो ये इस प्रकार से हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आ उ होगा, ये हो गया आ और ये हो गया उ, ऐसे आवाज आ रहा है, माने एक हो गया अवतल और एक हो गया उत्तल। और देखिए ये जो आप काला टाइप का ये देख पा रहे हैं, इसको हम लोग बोलते हैं परावर्तक पृष्ठ। और जो परावर्तक पृष्ठ होता है ना, ये हमेशा हमेशा किधर होता है, राइट साइड में होता है। ये हमेशा किधर होगा, राइट साइड में होगा, इस बात को आप याद रखिएगा। तो देखिए ये दर्पण है, इसका ये राइट साइड और ये लेफ्ट साइड, तो राइट साइड में हमें बनाना है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये हमारा दर्पण हो गया, तो ये राइट साइड और ये लेफ्ट साइड, तो यहाँ पर हमें राइट साइड में बनाना है कुछ इस प्रकार से। तो इस प्रकार से आप अवतल और उत्तल को भी याद रख सकते हैं। ट्रिकी कंसेप्ट से आपको रटना नहीं है, सिंपल से समझिए और आगे बढ़िए। चलिए आगे देखते हैं। आगे देखिए कुछ उपयोग है, तो चेहरा देखने के लिए हम लोग समतल दर्पण का उपयोग करते हैं, ठीक है। अवतल दर्पण का कुछ उपयोग देख लीजिए, जैसे कि टॉर्च में, सर्च लाइट में, वाहनों के हेडलाइट के रूप में, सेविंग दर्पण के रूप में यानी कि दाढ़ी बनाने वाले दर्पण के रूप में, सौर कुकर में, सौर भट्टी में, हजामत बनाने में और परावर्तक दूरबीन में। और अगर उत्तल दर्पण का अगर हम लोग उपयोग देखें तो गाड़ी के पश्च दृश्य दर्पण यानी कि साइड मिरर के रूप में और रोड पर लगे परावर्तक लैंप में। तो ये सब था समतल दर्पण, अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण का उपयोग कि कहाँ पर किस दर्पण का उपयोग किया जाता है। और यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं। देखिए अधिकतर जो बनता है ना क्वेश्चन, एक आपका ये वाला बनेगा कि वाहनों के हेडलाइट वाला, सौर कुकर वाला बनेगा, ठीक है। ये जो आपका साइड मिरर है यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है, ये कभी कभार सेविंग वाला भी क्वेश्चन बनता है। तो ये सब इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। आपको हर एक चीज को अच्छे तरीके से करना है, पढ़ना है, समझना है। आगे देखिए, आगे क्या है आपका, यहाँ पर देखिए, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, क्या बताया कि आपका दो प्रकार का दर्पण होता है। देख लीजिए आप यहाँ पर, सबसे पहले आप इसको देख लीजिए, ये जो है ये आपका अवतल दर्पण है और ये आपका जो है क्या है, उत्तल दर्पण है। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको कुछ डेफिनेशन बताऊंगा, जैसे कि आपका ध्रुव हो गया, वक्रता केंद्र हो गया, वक्रता त्रिज्या हो गया, हर एक चीज के बारे में आपको बताता हूँ, आपको टेंशन नहीं लेना। देखिए यहाँ पर हमारे पास कुछ कुछ इस प्रकार से एक दर्पण है, ठीक है, और इस प्रकार से हमारे पास दर्पण है, मतलब हमारे पास तो दो ही दर्पण होता है। तो यहाँ पे देखिए इसका नाम ये है हमारा एम और ये है हमारा एन। तो ये जो एम और एन होता है इसको हम लोग कहते हैं द्वारक। क्या बोलते हैं इसको? द्वारक। यहाँ पर ये जो आप पी देख पा रहे हैं या फिर यहाँ पर आप ये जो पी देख पा रहे हैं, इस पी को हम लोग बोलते हैं पोल यानी कि ध्रुव, ठीक है। मतलब ये जो दर्पण है ना, ये जो दर्पण है और ये दर्पण का ये जो ये जो पोर्शन है ना यहाँ पर ये वाला जो है इसको हम लोग बोलते हैं ध्रुव यानी कि पी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जैसे कि ये हमारा क्या है, यहाँ पर देखिए ये तो एक मतलब गोले टाइप का है। अगर आप इसको अगर इस प्रकार से अगर कुछ आप इसको बना देते हैं देखिए तो ये गोला टाइप का हो जाएगा। देख लीजिए आप इसको थोड़ा अच्छे से बनाइएगा तो ये गोला टाइप का हो जाएगा। और गोला टाइप का होने से यहाँ पर आपको एक केंद्र मिलेगा। देखिए यहाँ पर आपको एक केंद्र मिलेगा। तो ये जो केंद्र होता है इसी केंद्र को हम लोग बोलते हैं वक्रता केंद्र, जिसको हम लोग बोलते हैं सी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगर आप इस चीज को देख पा रहे होंगे तो आपको एक वृत्त टाइप का लग रहा है, वृत्त टाइप का लग रहा है कि नहीं लग रहा है। अब वृत्त टाइप का होने से केंद्र से लेकर यहाँ तक का जो डिस्टेंस होता है ना, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, त्रिज्या बोलते हैं। और यहाँ पर हम लोग इसको बोलेंगे वक्रता त्रिज्या बोलेंगे। इसको क्या बोलेंगे, वक्रता त्रिज्या बोलेंगे। और जिसे हम लोग किससे सूचित करते हैं, आर से सूचित करते हैं। उसी प्रकार से यहाँ से यहाँ तक जो हो जाएगा हमारे क्या हो जाएगा, वक्रता त्रिज्या हो जाएगा। बात समझ में आया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए आगे देख लीजिए, फिर मैं आपको डेफिनेशन भी बता दूंगा, ठीक है। आगे देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया, और देखिए द्वारक तो मैंने आपको बता दिया कि ये जो एम और एन है, मतलब ये वाला जो पूरा से पूरा लेकर ये जो पोर्शन है ना ये वाला, ठीक है, ये जो आपका कर्व टाइप का है ना, इसको बोलते हैं द्वारक। मतलब यहाँ पर ये वाला जो है ना इस प्रकार से जो घुमा हुआ कर्व है इसको बोलेंगे द्वारक, ठीक है। अभी मुख्य अक्ष क्या होता है, तो ये जो आप ये जो लाइन देख पा रहे हैं, ये लाइन, ये लाइन जो है इसी लाइन को हम लोग क्या बोलते हैं, मुख्य अक्ष बोलते हैं। तो एक एक करके आप डेफिनेशन यहाँ पर देख लीजिए, आपको और अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला रहेगा, देखिए यहाँ पर कुछ मिसप्रिंट है, यहाँ पर आपको लिखना है एम, यहाँ पर लिखना है आपको एन, और यहाँ पर ये केंद्र नहीं होगा, सिर्फ वक्रता त्रिज्या होगा। तो देखिए ध्रुव किसको बोलेंगे, तो गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के केंद्र को दर्पण का ध्रुव कहते हैं, इसे पी द्वारा दर्शाया जाता है। मतलब ये जो है ये आपका क्या है, ध्रुव है, ठीक है। वक्रता केंद्र क्या बोलेंगे, गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ एक गोले का भाग होता है, इस गोले के केंद्र को गोले गोलीय दर्पण बोल सकते हैं, या फिर ठीक है यहाँ पर गोलीय दर्पण लिख दीजिए, ठीक है, गोलीय दर्पण का वक्रता केंद्र कहते हैं और इसे हम लोग सी द्वारा सूचित करते हैं। आगे देखिए वक्रता त्रिज्या क्या है कि गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ एक गोले का भाग होता है, इस गोले की त्रिज्या को वक्रता त्रिज्या कहते हैं और इसे हम लोग आर द्वारा सूचित करते हैं। मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक का ये जो त्रिज्या है ना, इसी को हम लोग बोलते हैं वक्रता त्रिज्या। मैंने यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो त्रिज्या है इसको हम लोग क्या बोलेंगे, वक्रता त्रिज्या बोलेंगे, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर आगे क्या है, गोलीय दर्पण के ध्रुव पी तथा वक्रता केंद्र आर से होकर गुजरने वाली रेखा को गोलीय दर्पण का मुख्य अक्ष कहते हैं। यानी ये जो है ना लाइन, इसको हम लोग बोलेंगे मुख्य अक्ष।
द्वारक किसको बोलेंगे? ये जो आपका ये जो एम एन है इसको हम लोग द्वारक बोलेंगे। आप डेफिनेशन लिख लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे देखिए, एक होता है मुख्य फोकस। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो सी है और ये जो पी है, यहाँ पर ये जो आप ऐप देख पा रहे हैं यही होता है हमारा मुख्य फोकस। यहाँ पर भी हमारे क्या ये ऐप जो है ये मुख्य फोकस है। देखिए जब मैं आपको किरण आरेख बताऊंगा तब आपको और अच्छे तरीके से मुख्य फोकस क्लियर हो जाएगा, लेकिन अभी आप इतना याद रख लीजिए, ये जो सी है और ये जो पी है, यहाँ पर ये जो मिलता है इसी को हम लोग बोलते हैं मुख्य फोकस। एक्चुअल में होता क्या है बात को समझ लीजिए। जैसे देखिए यहाँ पर ये हमारे क्या एक अवतल दर्पण है। यहाँ पर देखिए Prakash किरणें जब अनंत से आती है, किस कहाँ से? अनंत से। तो अनंत से आने के बाद यहाँ पर टकराएगी और टकराने के बाद क्या होता है, सीधे ये एफ से होकर निकल जाता है। यहाँ पर भी अनंत से Prakash किरण इस प्रकार से आ रही है और टकराने के बाद कहाँ से निकल जा रही है? एफ से। इधर से भी उसी प्रकार से अनंत से Prakash किरण आ रही है और टकराने के बाद एफ से निकल जा रही है। उसी प्रकार से अनंत से Prakash किरण आ रही है, टकराने के बाद एफ से निकल जाती है। सारा Prakash किरण एफ से निकल जाती है और यहाँ पर ये जो मिलता है ना इसे ही हम लोग बोलते हैं मुख्य फोकस। आगे मैं आपको किरण आरेख में इसके बारे में और अच्छे तरीके से बताऊंगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे समझते हैं। देखिए क्या है। तो चलिए अब हम लोग किरण आरेख को देख लेते हैं। बच्चे अक्सर किरण आरेख में गलती करते हैं और उन्हें समझ में ही नहीं आता कि किरण आरेख को किस प्रकार से किया जाए। और यहाँ पर मैं आपको किरण आरेख के एकदम ट्रिकी कंसेप्ट बताऊंगा और आज के बाद आप जिंदगी में कभी भी किरण आरेख को नहीं भूलेंगे। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अवतल दर्पण का किरण आरेख। और यहाँ पर कुल मिलाकर छह कंडीशन यानी कि छह केस बनते हैं। देखिए यहाँ पर एक्चुअल में क्या होगा कि हमको यहाँ पर देखना है कि वस्तु हमारा कहाँ पर रहेगा और इसका जो प्रतिबिंब है ये कहाँ पर बनेगा। और वस्तु को हम लोग बिंब भी बोलते हैं, इस बात को भी आपको याद रख लेना है। अभी मैं आपको समझाता हूँ, एकदम आप प्रेम से समझिए। देखिए अभी मैंने आपको क्या पढ़ाया यहाँ पर कि यहाँ पर देखिए मैंने आपको बताया कि ये जो होता है ये हमारा होता है पी, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पी बोलते हैं। क्लियर है। यहाँ पर ये जो होगा ये हमारा एफ हो जाएगा, यहाँ पर ये जो होगा ये हमारा सी हो जाएगा। अभी मैंने आपको बताया। देखिए यहाँ पर छह केस क्या क्या बनता है, मतलब छह जगह क्या क्या होगा जहां पर वस्तु रह सकता है। पहला बात, या तो वस्तु हमारा अनंत पे रह सकता है या फिर वस्तु हमारा यहाँ पर रह सकता है, यानी कि अनंत और सी के बीच, और इसे हम लोग सी से परे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सी से परे। मतलब पहला बात, या तो वस्तु हमारे एक नंबर यहाँ पर रह सकता है, या फिर वस्तु हमारा दो नंबर यहाँ पर रह सकता है, या फिर वस्तु तीन नंबर हमारा यहाँ पर रह सकता है, या फिर जो वस्तु होगा वह सी और एफ के बीच यानी कि यहाँ पर हो सकता है, जो कि हमारे चार नंबर होगा। क्लियर है। या फिर वस्तु हमारा एफ पर हो सकता है जो कि हमारा पांच नंबर होगा, या फिर वस्तु यहाँ पर हमारा रह सकता है यानी कि एफ और पी के बीच में रहेगा जो हमारा छह नंबर होगा। बात समझ में आया। वस्तु रहने का यानी कि बिंब का रहने का ये पोजीशन है, या तो यहाँ पर एक नंबर में रहेगा, या फिर दो नंबर में रहेगा, या फिर तीन नंबर में रहेगा, या फिर चार नंबर में रहेगा, या फिर पांच नंबर में रहेगा, या फिर छह नंबर में रहेगा। यानी या तो अनंत में रहेगा, या फिर सी से परे, या फिर रहेगा सी पर, या फिर रहेगा सी तथा एफ के बीच, या फिर रहेगा एफ पर, या फिर रहेगा एफ तथा पी के बीच। और देखिए यहाँ पर प्रतिबिंब जो बनेगा, ट्रिकी ट्रिक्स आप देख लीजिए, ट्रिकी कंसेप्ट से देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर एफ से स्टार्ट करना है, यहाँ पर बोलना है ये हमारा एक नंबर, ठीक है। ये जो है यहाँ पर इसको हम लोग बोल देते हैं दो नंबर, ये जो है इसको हम लोग बोल देते हैं तीन नंबर, ये जो है इसको हम लोग बोलेंगे चार नंबर, ये जो है इसको हम लोग बोलेंगे पाँच नंबर, और छः नंबर को हम लोग यहाँ पर ऊपर में कुछ इस प्रकार से लिख लेते हैं। बात समझ में आया? देखिए बात सिंपल है एकदम, आप देख लीजिए आपको समझ में एकदम हंड्रेड परसेंट आएगा। यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपका एक है, यहाँ पर आपका एक है, आप मिला लीजिए। मतलब अगर वस्तु हमारा यहाँ पर रहे, अनंत पर रहे, तो इसका जो प्रतिबिंब बनेगा कहाँ पर बनेगा, एफ पर बनेगा। आप देख लीजिए कि अगर वस्तु अनंत पर है तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, एफ पर बनेगा। आगे देखिए दो नंबर, अगर वस्तु हमारा क्या हो, सी से परे हो, तो यहाँ पर दो नंबर है तो दो नंबर को खोजिए कहाँ पर है, तो ये रहा हमारा दो नंबर, मतलब यहाँ पर बनेगा, मतलब सी और एफ के बीच में बनेगा। तो वही हमने लिखा सी तथा एफ के बीच बनेगा। क्लियर है? तीन नंबर को देखिए, यहाँ पर तीन नंबर है, अगर वस्तु तीन नंबर पे है यानी कि अगर सी पर है तो तीन नंबर को ढूंढिए नीचे में कहाँ पर है, तो ये तीन नंबर रहा हमारा, तो तीन तीन माने सी पर अगर वस्तु लेते हैं तो प्रतिबिंब भी सी पर ही बनेगा, तो इसी लिखा सी पर, यहाँ पर भी सी पर। आगे देखिए अगर बिंब जो है हम लोग कहाँ पर लेते हैं, चार नंबर वाले घर में लेते हैं, यानी कि सी और एफ के बीच में लेते हैं। तो देखिए चार नंबर कहाँ पर है, यहाँ पर है, मतलब ये जो प्रतिबिंब बनेगा सी से परे बनेगा, और ये हमने लिख दिया सी से परे। आगे देखिए यहाँ पर पांच नंबर है, अगर वस्तु को हम लोग एफ पर लेते हैं तो नीचे पाँच नंबर आपको यहाँ पर मिल रहा है। अगर वस्तु एफ पे रहेगा तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, अनंत पर बनेगा, वही चीज लिखा हुआ है। और अगर वस्तु यहाँ पर हमारे छः नंबर में रहे, छः नंबर में अगर यहाँ पर ये छः नंबर में रहेगा, ठीक है, यानी कि एफ तथा पी के बीच में रहेगा, तो यहाँ पर जो प्रतिबिंब बनेगा ये यहाँ पर बनता है, यानी कि दर्पण के पीछे बनता है। बात समझ में आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे देखिए यहाँ पर ये जो दो प्रतिबिंब बनता है ना, एक नंबर और ये दो नंबर वाला, ये जो एक नंबर और ये दो नंबर वाला जो प्रतिबिंब बनता है ये हमारा क्या होता है, छोटा होता है, ठीक है। यहाँ पर चार नंबर और पाँच नंबर ये वाला जो बनता है ये हमारा क्या होता है, बड़ा होता है। क्या होता है, बड़ा। और ये जो तीन नंबर वाला ये जो होता है ये हमारा बराबर होता है। बात समझ में आया कि नहीं आया? माने अगर वस्तु हमारा तीन नंबर पे रहेगा तो उसका प्रतिबिंब भी तीन नंबर यहाँ पर ही बनता है, मतलब सी पर अगर वस्तु लेंगे तो प्रतिबिंब भी सी पर ही बनेगा, और इसका जो साइज होगा, इसका जो आकार होगा क्या होगा, बराबर होगा। और देखिए यहाँ पर आपको और एक बात यहाँ से याद करना है, क्या याद करना है, यहाँ पर ये जो होता है ये वायु होता है। क्या होता है, वायु, यानी कि वास्तविक होता है और उल्टा होता है, मतलब ये सच में बनता है, यानी कि वास्तव में बनता है, और कैसा बनता है तो उल्टा प्रतिबिंब बनता है। और ये जो ऊपर वाला है ये तो बड़ा तो होता है, लेकिन साथ साथ ये आसी होता है, यानी कि आभासी होता है और सीधा होता है। ये जो बनेगा ना ये छह नंबर, ये आभासी होगा और सीधा होगा। अगर आप यहाँ से कंक्लूजन निकालेंगे तो देखिए बात क्या है, यहाँ पर सारा का सारा कुल मिलाकर ये जो पांच ठो है ये हमारा कैसा बन रहा है, ये हमारा बन रहा है वास्तविक और उल्टा, और एक ठो हमारा कैसा बन रहा है, आभासी और सीधा। तो इस प्रकार से आपको इस चीज को भी देखना है और समझना है और याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए आगे आपका क्या है। अब यहाँ पर आपका जो आ गया है, अब ये आपका क्या है, उत्तल दर्पण का है। और उत्तल दर्पण में यहाँ पर आपका दो कंडीशन यानी कि दो केस बनता है। पहला केस कि अगर वस्तु जो होगा वो कहाँ पर होगा, अनंत पर होगा। दूसरा केस क्या है कि वो जो वस्तु होगा अनंत और पी के बीच, यहाँ पर ये जो यहाँ से लेकर यहाँ तक का ये जो जगह है कहीं पर भी हो सकता है, यहाँ पर हो सकता है, यहाँ पर हो सकता है, यहाँ पर हो सकता है, कहीं पर भी हो सकता है। तो देखिए उसी प्रकार से हम लोग यहाँ पर देखेंगे, ये आपका एक नंबर यहाँ है तो एक नंबर आपका यहाँ है, मतलब अगर वस्तु अनंत पर रहेगा तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, एफ पर बनेगा। उसी प्रकार से अगर वस्तु हमारे क्या हो, दो नंबर वाला यहाँ है तो दो नंबर वाला यहाँ है। अगर वस्तु क्या हो अनंत और पी के बीच में है तो हमारा प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, ये पी और एफ के बीच में बनेगा। वही चीज़ यहाँ पर लिखा गया है, देख लीजिए अच्छे तरीके से, ठीक है। और देखिए यहाँ पर और समझिए बात को कि क्या दिया गया है यहाँ पर। ये जो दो नंबर वाला बनता है ये छोटा बनता है और ये एक नंबर वाला जो बनता है एकदम बिंदु साइज का बनता है। मतलब अगर हम लोग यहाँ पर बोले इन शॉर्ट, तो यहाँ पर ये जो होगा और ये जो होगा ये दोनों का दोनों हमारे क्या होता है, छोटा ही होता है। मतलब ये छोटा है और ये बिंदु साइज एकदम इतना टीरा जैसा होगा, तो ये दोनों तो छोटा ही हो गया। और देखिए यहाँ पर ये जो बनता है ना प्रतिबिंब, ये आसी होता है। आसी का मतलब आभासी होगा और सीधा होगा, आभासी होगा और सीधा होगा। इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और आगे समझते हैं। आगे देखिए क्या है आपका। अब यहाँ से हम लोग थोड़ा सा लेंस के बारे में पढ़ते हैं। तो देखिए जो अवतल लेंस होता है ये कुछ इस प्रकार से होता है और जो उत्तल लेंस होता है ये कुछ इस प्रकार से होता है। अब इसका भी किरण आरेख हम लोग देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर जो किरण आरेख इसका बनेगा, देखिए जिसे अभी मैंने आपको बताया अवतल दर्पण का, जो मैंने आपको बताया अवतल दर्पण, अवतल दर्पण का आपका छह केस था, ठीक है। और उत्तल दर्पण का आपका, उत्तल दर्पण का आपका दो केस था, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पर देखिए थोड़ा उल्टा है, मतलब यहाँ पर उत्तल लेंस का छह केस हो जाएगा और अवतल लेंस का दो केस हो जाएगा, इसको आपको देखना है। और यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर इस प्रकार से यहाँ पर बना हुआ है हमारे पास एक उत्तल लेंस, ठीक है। और यहाँ पर ये जो ओ होता है इसको हम लोग बोलते हैं प्रकाशिक केंद्र। जिस प्रकार से वहाँ पर पी होता है जिसको हम लोग बोलते हैं पोल यानी कि ध्रुव, उसी प्रकार से यहाँ पर हमारा होता है ओ जिसको हम लोग बोलते हैं प्रकाशिक केंद्र। यहाँ पर ओ हो गया, ठीक है। यहाँ पर हमारा हो जाता है एफ वन और यहाँ पर होता है सी वन जिसको हम लोग टू एफ वन भी बोल सकते हैं, ठीक है। उसी प्रकार से इधर हो जाता है हमारा एफ टू और ये हो जाएगा सी टू जिसको हम लोग टू एफ टू भी बोल सकते हैं। जैसे वहां पर मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आपका कुल मिलाकर छह कंडीशन बनेगा, छह केस बनेगा, उसी प्रकार से यहाँ पर भी आपका छह केस बनता है। पहला बात या तो वस्तु हमारा अनंत पर हो सकता है। दूसरा बात क्या होगा कि ये जो वस्तु होगा ये सी वन से परे होगा या फिर टू एफ वन से परे। आप सी वन बोलिए या फिर टू एफ वन बोलिए, बात दोनों का एक ही है, ठीक है। या फिर ये जो वस्तु होगा तीन नंबर पे होगा यानी कि सी वन पे होगा या फिर टू एफ वन पे होगा। फिर क्या होगा, वस्तु यहाँ पर चार नंबर में होगा यानी कि सी वन और एफ वन के बीच होगा। फिर वस्तु हमारा पांच नंबर में होगा यानी कि एफ वन में होगा। और छठा नंबर क्या है कि जो वस्तु ये हमारा ओ और एफ वन के बीच में होगा। कोई सा भी कंडीशन यहाँ पर हो सकता है। देखिए आपको कुछ नहीं करना, मिलाना है, ठीक है।
यहाँ पर जैसे एक है, यहाँ पर आप एक ढूंढिए, यहाँ पर एक है। माने अगर वस्तु अगर हमारे अनंत पर रहे तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, एफ टू पर बनेगा। बात समझ में आया। दूसरा कंडीशन देखिए, यहाँ पर आपका दो नंबर है, इधर आप दो नंबर मिला लीजिए तो दो नंबर आपका ये रहा, मतलब यहाँ पर होगा, माने एफ टू और सी टू बोलिए या फिर एफ टू और टू एफ टू बोलिए, इन दोनों के बीच में होगा। क्लियर है। थोड़ा सा मैं मिटाता हूँ फिर मैं आपको समझाता हूँ। तीन नंबर वाला देखिए कि अगर वस्तु हमारा कहाँ पर है, सी वन या फिर टू एफ वन पर हो तो तीन नंबर यही रहा हमारा, यानी कि जो प्रतिबिंब बनेगा सी टू और टू एफ टू पर बनेगा। क्लियर है। फोर्थ नंबर देख लीजिए कि अगर वस्तु सी वन और एफ वन के बीच है तो कहाँ पर बनेगा, यहाँ पर बनेगा। आप देख लीजिए चार नंबर यहाँ पर है ना आपका, तो चार नंबर यहाँ पर बन रहा है, यानी कि टू एफ टू से परे बनेगा, तो वही हमने लिखा है टू एफ टू से परे। फिर आप देखिए जो पांचवा नंबर आपका एफ वन पर है तो पांच नंबर आपका यहाँ पर दिख रहा है अनंत पर, यानी अगर वस्तु एफ वन पर रहेगा तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, अनंत पर बनेगा, वही चीज़ यहाँ पर लिखा है। और अगर वस्तु जो है एफ वन और ओ के बीच है, यानी कि जो छः नंबर में यहाँ पर है, तो देखिए छः नंबर वाला यहाँ पर बनता है, यानी कि लेंस की ओर जिस ओर वस्तु है, माने जिस साइड में वस्तु होगा उसी ओर आपका प्रतिबिंब बनेगा, और लेंस की ओर उसी साइड बनता है जिस ओर हमारा क्या हो, वस्तु हो। क्लियर है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये जो एक नंबर और दो नंबर वाला होता है ये हमारा छोटा होता है, ये जो बीच वाला होता है ये हमारा बराबर होता है, और ये जो चार पाँच नंबर वाला ये हमारा बड़ा होता है, और ये वाला होता है हमारा वा उ, ठीक है, वाउ यानी कि वास्तविक और उल्टा, और ये जो है छठा नंबर ये जो ये बड़ा होता है और ये आसी होता है यानी कि आभासी और सीधा होता है। क्लियर है, बात समझ में आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे बढ़ते हैं, आगे समझते हैं, आगे देखिए उसी प्रकार से अवतल लेंस का बात करें तो यहाँ पर दो ही कंडीशन बनेगा, या तो जो वस्तु होगा ये अनंत पर रहेगा, या फिर ये जो हमारा अनंत है और ये जो ओ है प्रकाशिक केंद्र, इसके बीच कहीं पर भी हो सकता है, कहीं पर भी हो सकता है, ठीक है। तो देखिए पहला कंडीशन मतलब यहाँ पर एक नंबर है, यहाँ पर आपका एक नंबर है, माने अगर वस्तु अनंत पर रहे तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, एफ वन पर बनेगा। और अगर वस्तु अनंत और प्रकाशिक केंद्र ओ यहाँ पर कहीं पर भी अगर रहे तो जो प्रतिबिंब बनेगा यहाँ पर दो नंबर यहाँ पर बनेगा, यानी कि एफ वन और ओ के बीच में बनेगा। तो वही चीज़ यहाँ पर लिखा गया है, आप नोट डाउन कर लीजिए, ट्रिक अच्छा है, शायद पसंद आया होगा आपको। नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे समझते हैं, आगे देखिए क्या है। अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब। तो जो अवतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बना ना आपका, वो काल्पनिक है, सीधा है तथा आवर्धित यानी कि बड़ा होता है। बात समझ में आया, काल्पनिक बन रहा है, सीधा बन रहा है, आवर्धित भी बन रहा है, ठीक है, मैंने आपको बताया उधर कोई प्रॉब्लम नहीं है। किसी वस्तु का अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी, सीधा तथा आकार में वस्तु से बड़ा पाया गया, तब वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए। अभी मैंने आपको बताया उसी टाइम होगा जब जो वस्तु होगा वह दर्पण के ध्रुव तथा फोकस के बीच में होगा। दर्पण के ध्रुव और फोकस के बीच में जब वस्तु होता है तो वहाँ पर जो प्रतिबिंब बनता है वह सीधा होता है, आभासी होता है और आकार में वस्तु से बड़ा होता है यानी कि आवर्तित होता है। आपको मैंने बताया ना, यहाँ पर आप आ जाइए, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर जो मैंने आपको बताया ना, यहाँ पर देख लीजिए इसको, ठीक है। कौन वाला कंडीशन, तो ये वाला कंडीशन यानी जो जो वस्तु होगा हमारा एफ और पी के बीच में होगा, यानी ये छठा वाला जो कंडीशन है यही कंडीशन में बनता है। क्लियर है, बात समझ में आ गया। देखिए यहाँ पर अब अगला क्वेश्चन क्या है, अगला पॉइंट क्या है कि उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब। उत्तल दर्पण में कैसा बनता है, तो इसमें वस्तु के किसी भी स्थान के लिए, कोई से भी स्थान पर आप वस्तु को रख दीजिए, हमेशा जो आपका प्रतिबिंब बनेगा काल्पनिक बनेगा, सीधा बनेगा और छोटा प्रतिबिंब बनता है। उत्तल दर्पण सिर्फ आभासी यानी कि काल्पनिक, आभासी बोलिए काल्पनिक बोलिए, दोनों का मतलब एक ही है, हमेशा आभासिक प्रतिबिंब बनाता है। उत्तल दर्पण का विस्तृत क्षेत्र छोटा होता है, ठीक है, या फिर विस्तृत दृष्टि बोल सकते हैं, ये छोटा होता है। उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब हमेशा सीधा एवं छोटा होता है। आगे देखिए, अवतल दर्पण में प्रधान अक्ष के समांतर आने वाली Prakash किरण परावर्तन के बाद प्रधान अक्ष को किस बिंदु पर काटती है, तो मैंने आपको शुरू में भी बताया है कहाँ पर काटती है, फोकस पर, और जिसे हम लोग मुख्य फोकस भी कहते हैं। आगे देखिए क्या है, देखिए अवतल दर्पण को हम लोग अभिसारी दर्पण कहते हैं, उत्तल दर्पण को हम लोग अपसारी दर्पण कहते हैं। उसी प्रकार से अगर हम लोग लेंस का बात करें तो उत्तल लेंस को हम लोग अभिसारी लेंस कहते हैं और अवतल लेंस को हम लोग अपसारी लेंस कहते हैं। और देखिए अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है ना, उसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एफ बराबर क्या होता है, आर बट्टा दो होता है। तो जाहिर सी बात है ये जो फोकस दूरी है ये क्या है, वक्रता त्रिज्या की आधी ही तो है ना, आर बटा दो यानी कि आधा ही तो होता है वक्रता त्रिज्या के। क्लियर है, आगे देखिए, आगे समझिए। अब यहाँ पर कुछ फॉर्मूला, कुछ पॉइंट बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है। देखिए क्या क्या है, जैसे फोकस दूरी एफ और वक्रता त्रिज्या आर में संबंध क्या है, तो एफ बराबर आर बटा दो होता है, या फिर बोल सकते हैं आर बराबर टू एफ, ठीक है। दर्पण का जो सूत्र होता है क्या होता है, एक बटा वी प्लस एक बटा यू बराबर एक बटा एफ। उसी प्रकार से अगर हम लोग लेंस का सूत्र का बात करें तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो प्लस है ना, यहाँ पर ये जो प्लस है, यहाँ पर सिंपल सा एक माइनस आता है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो यू भी और ये जो एफ है, तो देखिए भी को हम लोग बोलते हैं प्रतिबिंब की दूरी, यू को बोलते हैं बिंब की दूरी और एफ को बोलते हैं फोकस दूरी, ठीक है। आवर्धन क्षमता एम जो होता है, इसका सूत्र होता है एम बराबर होता है माइनस we बटा यू, या फिर इसको बोल सकते हैं माइनस we बटा यू बराबर एच डैश बटा एच। और यहाँ पर देखिए लेंस का अगर बात करें, देखिए एक साइड में हम लोग दर्पण का बात करें, इधर वाला जो है ना, इधर वाला, ये वाला जो है, इधर हम लोग दर्पण का बात करें, इधर वाला जो है हम लोग लेंस का बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा कि आवर्धन क्षमता क्या हो जाएगा, एम बराबर वी बटा यू बराबर एच डैश बटा एच, मतलब यहाँ पर माइनस नहीं होता है, जबकि यहाँ पर आपका माइनस होता है। एच माने होता है बिंब की ऊंचाई और एच डैश माने होता है प्रतिबिंब की ऊंचाई। एक फॉर्मूला होता है लेंस की क्षमता, जिसे हम लोग लेंस की शक्ति भी बोलते हैं, ये क्या होता है, एक बटा फोकस दूरी यानी कि पी बराबर एक बटा एफ। वही चीज़ हमने लिख दिया है कि लेंस की शक्ति बोलिए या फिर लेंस की क्षमता या फिर लेंस की शक्ति, इसका जो एसआई मात्रक होता है डायप्टर होता है, जिसे हम लोग डी से सूचित करते हैं। और ये जो वन डी होता है, ये वन डी किसके बराबर होता है, एक प्रति मीटर, एक इसके मतलब यहाँ पर एम के पावर में माइनस आपको वन दे देना है, तो इसके बराबर ये होता है, ठीक है। आगे देखिए, आगे समझिए आगे क्या है।
तो चलिए अब हम लोग आगे बात करते हैं चिन्ह परिपाटी, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को बनाते हैं ना तो आपको चिन्ह परिपाटी पता होना चाहिए, नहीं तो आप एक भी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को नहीं बना पाएंगे। तो देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अवतल दर्पण में, ठीक है। तो अवतल दर्पण में क्या होता है, एच का मान प्लस होता है, बाद बाकी सबका मान क्या होता है, माइनस होता है, ठीक है। जैसे कि आपका एफ हो गया, आर हो गया, भी हो गया, यू हो गया, ये सभी का मान क्या होता है आपका माइनस यानी कि नेगेटिव होता है। उसी प्रकार से अगर हम लोग उत्तल दर्पण का बात करें तो इसमें यू का मान माइनस होता है, बाद बाकी सबका मान आपका क्या होता है, प्लस होता है। जैसे कि आपका एफ हो गया, आर हो गया, एच हो गया, भी हो गया, सबका मान आपका क्या होगा, प्लस होगा। जैसे कि आप देखे होंगे कि अवतल दर्पण में जब अभी हम लोग किरण आरेख के बारे में पढ़ रहे थे तो यहाँ पर क्या होता है, आपका जो प्रतिबिंब बनता है ये आपका वास्तविक भी बनता है और काल्पनिक भी बनता है। तो देखिए जब आपका प्रतिबिंब वास्तविक बनता है उस केस में आपका जो मतलब भी का जो मतलब साइन होगा वह क्या होगा, नेगेटिव हो जाएगा यानी कि माइनस हो जाएगा, और काल्पनिक के केस में आपका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। उसी प्रकार से उत्तल दर्पण में अगर आप देखेंगे तो सारा का सारा प्रतिबिंब हमारा कैसा बनता है, काल्पनिक ही बनता है, इसलिए यहाँ पर भी का मान केवल और केवल क्या होगा, प्लस ही होगा। उसी प्रकार से आगे देखिए अवतल दर्पण, तो देखिए आवर्धन का फॉर्मूला अभी मैंने आपको बताया कि एम बराबर क्या होता है, एच डैश बटा एच बराबर माइनस बी बटा यू. उसी प्रकार से आप इधर भी लिख सकते हैं। देखिए अवतल दर्पण में जो एम होता है, एम का मान हमारा माइनस भी आता है और प्लस वाला भी आता है। समझिए बात को, एम का मान हमारा माइनस भी आता है और एम का मान प्लस भी आता है, ठीक है। और यहाँ पर उत्तल दर्पण में हमारा m का मान केवल और केवल प्लस ही आता है, ठीक है। और देखिए m का मान जब आपका प्लस होगा तो वो क्या होगा, आसी होगा, यानी कि आभासी होगा और सीधा होगा। बात समझ में आया। और जब m का मान आपका नेगेटिव होगा यानी कि माइनस वाला होगा तब ये क्या हो जाएगा, वायु होगा यानी कि वास्तविक होगा और उल्टा होगा। बात समझ में आया। यहाँ पर भी वही बात है, देखिए जब माइनस हो रहा है वास्तविक हो रहा है यानी कि वायु हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पर काल्पनिक जिसको हम लोग आभासी भी बोलते हैं तो प्लस होने से क्या हो जाएगा, आपका आसी हो जाएगा यानी कि आभासी होगा और सीधा होगा। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। आगे देखिए अगर हम लोग लेंस का बात करें तो उत्तल लेंस में जो हमारा एफ होता है ये प्लस होता है। अगर एफ प्लस होगा तो पी भी प्लस होगा, क्योंकि पी बराबर क्या होता है, वन बटा एफ होता है, तो पी भी हमारा प्लस हो जाएगा। यू हमारा इसमें माइनस होता है, भी का मान इसमें माइनस भी होता है प्लस भी होता है। जब हमारा प्लस होता है तब बोलते हैं काल्पनिक है, जब माइनस होता है तब इसको हम लोग बोलते हैं क्या, वास्तविक है। अभी मैंने आपको बताया, कोई आपको टेंशन नहीं लेने वाली बात है। अवतल लेंस का अगर हम लोग बात करें इसमें एफ का मान भी माइनस होता है, पी का भी मान माइनस होता है, यू का भी मान माइनस होता है, भी का भी मान माइनस होता है। यहाँ पर कुछ क्वेश्चन से देख लीजिए कि किस प्रकार के दर्पण की फोकस दूरी माइनस तीस सेंटीमीटर होगी, ठीक है। यहाँ पर दर्पण दर्पण के बारे में बोला जा रहा है और फोकस दूरी यहाँ पर माइनस तीस सेंटीमीटर दिया गया है। तो बताइए वह कौन सा दर्पण है जिसका फोकस दूरी माइनस में होता है। तो अभी मैंने आपको बताया, तो देखिए यहाँ पर अगर फोकस दूरी का बात करें तो फोकस दूरी माइनस में, तो देखिए फोकस दूरी माइनस में इसका होता है, किसका, तो अवतल दर्पण का। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, अवतल दर्पण हो जाएगा।
आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि एक दर्पण की फोकस दूरी प्लस तीस सेंटीमीटर है, यह दर्पण किस प्रकार का है। देखिए यहाँ पर अभी जो फोकस दूरी दिया गया है प्लस वाला है, और अभी मैंने आपको बताया कि देखिए जो फोकस दूरी प्लस वाला किसका होता है, तो उत्तल दर्पण का होता है। तो यहाँ पर आप क्या बोल देंगे, ये हमारा उत्तल दर्पण होगा, ठीक है। उसी प्रकार से अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो देखिए यहाँ पर उसी प्रकार से आपका यहाँ पर माइनस पंद्रह सेंटीमीटर दिया है, इसलिए इसका आंसर क्या हो रहा है, अवतल, ठीक है। अवतल या तो दर्पण होगा या फिर अवतल लेंस होगा। और देखिए यहाँ पर किस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं मैंने आपको उस चीज के बारे में भी बता दिया। आगे बढ़ते हैं और आगे समझते हैं। आगे देखिए क्या है आपका। अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं अपवर्तनांक। तो अपवर्तनांक का फॉर्मूला होता है निर्वात में प्रकाश की चाल बटे माध्यम में प्रकाश की चाल। क्लियर है। अपवर्तनांक जो है ना ये मात्रकहीन है, मतलब इसका कोई मात्रक नहीं होता है, ये विमाहीन, ठीक है, हीना नहीं लिखना, विमाहीन, ये विमाहीन राशि है, मतलब इसका कोई विमा भी नहीं होता है। आगे देखिए, अपवर्तनांक अधिक होने पर माध्यम सघन तथा अपवर्तनांक कम होने पर माध्यम विरल होता है। अगर आपका अपवर्तनांक अधिक रहेगा तो वो जो माध्यम होगा, वो जो मीडियम होगा वह सघन होगा, और अगर अपवर्तनांक कम होता है तो वो जो माध्यम होगा वह कैसा होगा, तो विरल होगा। इस बात को आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पर कुछ माध्यम दिया गया है और अपवर्तनांक लिखा गया है, जैसे कि निर्वात हो गया, इसका जीरो होता है, हवा का होता है one point zero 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 three, जल का होता है वन पॉइंट थ्री थ्री, कांच का होता है वन पॉइंट फाइव, हीरा का होता है टू पॉइंट फोर टू। और ये जो हीरा वाला है ये अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे अगर हम लोग वायु और जल में बात करें, कोई कोई बच्चे पूछेंगे सर बताइए कि वायु और जल में हमारा कौन सघन माध्यम है, कौन विरल माध्यम है। देखिए बात सिंपल है, अगर वायु का अपवर्तनांक देखा जाए तो क्या है, वन पॉइंट ट्रिपल जीरो है और थ्री है, और यहाँ पर अगर जल का बात करें तो वन पॉइंट थ्री थ्री है। बताइए इसका अपवर्तनांक ज़्यादा है या फिर इसका अपवर्तनांक ज़्यादा है? तो यहाँ पर देखा जाए तो जल का अपवर्तनांक ज़्यादा है, इसलिए जल हमारा सघन हो गया और वायु हमारा क्या हो गया, विरल हो गया। आगे देखिए दूसरा नंबर में क्या है, जल और अगर कांच ले लेते हैं तो यहाँ पर जल का जो अपवर्तनांक होता है वन पॉइंट थ्री थ्री होता है और कांच का क्या होता है वन पॉइंट फाइव होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कांच का यहाँ पर ज़्यादा है इसलिए हमारा कांच सघन हो जाएगा और जल यहाँ पर विरल हो जाएगा। यहाँ से आप एक चीज़ समझ सकते हैं, देखिए आपको रटना नहीं है, आप ऐसे रट मत लीजिए कि जल हमारा केवल और केवल सघन ही होता है, वैसा बात नहीं है। जब देखिए यहाँ पर वायु और जल में हम लोग कंपेयर कर रहे हैं तब यहाँ पर हमारा जल सघन है, लेकिन जब जल और कांच में बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जल हमारा क्या है, विरल है। तो इसे आपको माइंड में याद रखना है। मतलब बात यही है कि अगर आपका अपवर्तनांक ज़्यादा है तो वह माध्यम सघन होगा, अगर अपवर्तनांक कम है तो वह माध्यम हमारा विरल होगा। बस कहानी खत्म, और कुछ आपको सोचना नहीं है। आगे देखिए यहाँ पर प्रकाश का अपवर्तन है और फिर इसके नियम के बारे में मैं आपको बताऊंगा। क्या है कि जब प्रकाश किरण एक पारदर्शी माध्यम से दूसरी पारदर्शी माध्यम में प्रवेश करते हैं तो ये प्रकाश किरणें अपने मूल दिशा से विचलित यानी कि हट हट जाती है, ठीक है। बात को समझ लीजिए, मान के चलिए जैसे कि प्रकाश का कोई परावर, प्रकाश का ये जो अपवर्तन है किसको बोलते हैं, इस बात को पहले आप समझ लीजिए। यहाँ पर पारदर्शी माध्यम लिया गया है, मतलब जिसके इस पार और उस पार हम लोग देख सकते हैं, ठीक है।
मतलब यहाँ पर कोई सा भी हमारे पास एक माध्यम है, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या होता है, जो Prakash किरण जिस प्रकार से, जैसे मान के चलिए Prakash किरण को इस प्रकार से आना था, तो ये इस प्रकार नहीं आने के बजाय या तो इस तरफ मुड़ जाता है या फिर इस तरफ मुड़ जाता है। एक्चुअल में इसको आना था ऐसे, देखिए इसको आना था ऐसे, लेकिन ऐसे नहीं आने के बजाय या तो ऐसे मुड़ जाएगा, ऐसे मुड़ जाएगा, ऐसे आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा, मतलब किसी भी तरह से आ जाएगा। मतलब जो उसका मूल दिशा है ना उसमें नहीं आता, बल्कि उससे हट जाता है, मतलब दिशा विचलित हो जाता है। तो यहाँ पर वही चीज़ आपको बताना है। और ये जो घटना होता है इसी घटना को हम लोग बोलते हैं Prakash का अपवर्तन। यहाँ पर दो बात होता है, यानी कि दो नोट है, यहाँ पर दो चीज़ आपको समझना है। पहला देखिए नोट वन, जब Prakash किरण क्या हो, विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करे तब क्या होगा। देखिए यहाँ पर हमने विरल माध्यम के रूप में वायु ले लिया और सघन माध्यम के रूप में हमने जल ले लिया। यहाँ पर देखिए हमारे पास एक किरण आपतित हो रही है, जिसको हम लोग बोलेंगे, यहाँ पर ये जो किरण आ रही है इसको हम लोग बोलेंगे आपतित किरण। देखिए जो किरण है इसको सीधा कुछ इस प्रकार से आना चाहिए था, ये मतलब ये जो है ना इसको इस प्रकार से आना चाहिए था, लेकिन इस प्रकार से ना आने के बजाय ये क्या होता है, अभिलंब की ओर मुड़ जाता है। देखिए यहाँ पर ये जो लाइन है ना, ये लाइन ये किधर है, अभिलंब, ये वाला लाइन जो है ये क्या है, अभिलंब है, तो ये अभिलंब की ओर मुड़ जाता है, यानी कि अभिलंब की ओर झुक जाता है। बात समझ में आया? तो कब होगा ऐसा, जब हम लोग विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करेंगे। वही चीज यहाँ पर लिखा गया है कि जब Prakash किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो यह अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। आगे देखिए, अगर हम लोग बात करें नोट टू का कि जब Prakash किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो यह अभिलंब से दूर चली जाती है। अब हम लोग ले लिए सघन माध्यम को ऊपर, यानी कि जल को ऊपर ले लिए, और विरल माध्यम को हमने ले लिया वायु नीचे। आप चाहे तो सघन माध्यम और विरल माध्यम, यहाँ पर जैसे मैंने जल और वायु लिया, आप कोई सा भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। देखिए अबरी जो इसको आना चाहिए था, देखिए इस प्रकार से इसको आना चाहिए था, ऐसे इसको आना चाहिए था, लेकिन ऐसे नहीं आने के बजाय अबरी क्या करता है, ये इस प्रकार से चल जाता है। मतलब कहने का मतलब अगर हम लोग सघन माध्यम से, सघन माध्यम से अगर हम लोग विरल माध्यम में प्रवेश करेंगे तो जो Prakash किरण होगा वह अभिलंब से कहाँ चली जाती है, दूर चली जाती है। इस बात को आपको याद रखना है। आगे देखिए, आगे आपका क्या है, तो चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं Prakash के अपवर्तन के नियम। तो देखिए जिस प्रकार से Prakash के परावर्तन के दो नियम होते हैं, उसी प्रकार से Prakash के अपवर्तन के भी दो नियम होते हैं। यहाँ पर दो नियम क्या क्या है देख लीजिए। जैसे कि पहला नियम जो है, आपतित किरण और जो अपवर्तित किरण है और जो अभिलंब है, ये तीनों क्या होते हैं, एक ही तल में होते हैं। और दूसरा नियम क्या होता है देखिए, जैसे कि हमारे पास आपतन कोण जो आई होता है, ठीक है, और यहाँ पर आर को हम लोग बोलते हैं अपवर्तन कोण। मतलब यहाँ पर ये जो आपतन कोण आई है और ये जो अपवर्तन कोण आर है, अगर यहाँ पर हम लोग साइन ले लेते हैं और यहाँ पर भी अगर हम लोग साइन ले लेते हैं और इन दोनों को अगर हम लोग डिवाइड कर देते हैं, यानी कि दोनों का अगर हम लोग अनुपात करते हैं, तो यहाँ पर हमें जो वैल्यू मिलेगा वह क्या होगा, स्थिरांक होगा, यानी कोई हमें यहाँ पर एक कॉन्स्टेंट वैल्यू मिलेगा। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्नेल का नियम भी बोलते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर लिखा गया है कि आपतन कोण की ज्या यानी कि साइन तथा अपवर्तन कोण की ज्या यानी कि साइन का अनुपात जो होगा वो स्थिर रहता है। इस नियम को स्नेल का नियम कहते हैं। यदि आपतन कोण आई और अपवर्तन कोण आर है तो स्नेल का जो नियम होगा तो कुछ इस प्रकार से होगा। बात समझ में आ गया, शायद आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद। तब तक आप लोग एकदम मुस्कुराते रहिए।